आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्यू के बारे में। तो क्यू एक डेटा स्ट्रक्चर है जिसको आप यूज कर सकते हो एलिमेंट ऐड या डिलीट करने के लिए। जैसे आप बैंक में जाते हैं, आपने एक लाइन देखी होगी कि जब कोई पैसे डिपॉजिट कराने जाएगा तो एक एक के पीछे एक लाइन में लगते चले जाते हैं, ठीक है। तो जब सबसे पहले आपका कोई पर्सन है वो सबसे पहले पैसे डिपॉजिट कराएगा, फिर वो लाइन में से हट जाएगा, फिर सेकंड कराएगा वो लाइन में से हट जाएगा। लेकिन कोई नया बंदा आएगा डिपॉजिट कराने तो वो लाइन के पीछे लगता चला जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि जब कोई बंदा नया आ रहा है तो वो क्यू के एंड में ऐड होता जा रहा है, और जब कोई बंदा हट रहा है तो वो क्यू के फ्रंट में से हट रहा है। तो यहाँ पर सेम कंसेप्ट है क्यू में कि ये आपके पास एम्प्टी क्यू है, ठीक है। तो जैसे आपने स्टैक में देखा था, स्टैक में क्या था, आपके पास एलिमेंट्स थे, तो वो जो एलिमेंट हैं वो आपके स्टैक के टॉप पर, स्टैक के टॉप पर ही वो ऐड होते थे और टॉप से ही वो डिलीट होते थे। तो स्टैक में एक ही वेरिएबल यूज होता था, टॉप, ठीक है, ऐड और डिलीट करने के लिए। लेकिन क्यू में क्या हो रहा है, जब आप क्यू के अंदर एलिमेंट निकाल रहे हो तो फ्रंट में से निकल रहा है, जब ऐड कर रहे हैं तो क्यू के आखिरी में हो रहा है। तो यहां पर दो वेरिएबल की जरूरत पड़ेगी। तो पहला वेरिएबल है फ्रंट, दूसरा वेरिएबल है रियर, ठीक है। जो फ्रंट है वो क्यू के स्टार्टिंग में पॉइंट करेगा और जो रियर है वो क्यू के आखिरी में। मतलब अगर आप एलिमेंट डिलीट करना चाहते हैं तब आप यूज करोगे फ्रंट का, जब आप एलिमेंट ऐड करना चाहते हो तब आप यूज करोगे रियर का। तो इनिशियली ये क्यू आपकी एम्प्टी है, तो फ्रंट भी जीरो है और रियर भी जीरो है आपके पास, ठीक है। तो जैसे ही एलिमेंट आया, अब एक एलिमेंट ऐड हो गया, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, रियर क्या हो जाएगा यहां पर वन, क्योंकि एक एलिमेंट ऐड आ चुका है। फिर ट्वेंटी दूसरा एलिमेंट आया, रियर की वैल्यू टू, थर्टी आया, रियर की वैल्यू थ्री, फोर्टी आया, रियर की वैल्यू फोर हो गई। लेकिन अभी फ्रंट जीरो ही है, क्यों? क्योंकि अभी तक कोई एलिमेंट डिलीट नहीं किया गया। जैसे ही आपने ये एलिमेंट डिलीट किया तो फ्रंट भी इंक्रीमेंट हो जाएगा। मींस फ्रंट आपका तब आगे की तरफ बढ़ेगा जब एलिमेंट डिलीट होगा क्यू के स्टार्टिंग में से, और रियर तब आगे बढ़ेगा जब आप एलिमेंट डिलीट करोगे क्यू के, सॉरी एलिमेंट ऐड करोगे क्यू के एंड में। आगे बात समझ में? तो ये है फ्रंट और रियर, ठीक है जी बात। तो जब आप क्यू के अंदर एलिमेंट ऐड करते हो, क्यू के अंदर एलिमेंट ऐड करते हो, ऐड करना कहलाता है एन क्यू, ठीक है, याद रखना है, एलिमेंट को ऐड करना कहलाता है एन क्यू, और जब आप रिमूव करते हो या डिलीट करते हो वो कहलाता है डी क्यू ऑफ एलिमेंट, ठीक है। इस चीज़ को भी याद रखना क्योंकि एग्जाम में आ सकता है कि एन क्यू का मतलब क्या है, एलिमेंट को ऐड करना क्यू में, डी क्यू का मतलब क्या है, एलिमेंट को डिलीट करना क्यू में से, ठीक है जी बात। तो ये आ गया आपके पास ऐड और रिमूव करना, इसको लिख ही देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे स्टैक में था ना कि स्टैक में क्या होता है, लास्ट इन फर्स्ट आउट, जो लास्ट में आया वो फर्स्ट में गया और जो फर्स्ट में आया वो लास्ट में गया। लेकिन यहाँ पर क्या है, first in first out, FIFO, F I F O, FIFO, first in first out. जो पहले आएगा वो पहले डिलीट होगा और जो लास्ट में आएगा वो लास्ट में डिलीट होगा। तो इसको क्या भी कह सकते हैं, last in last out, first in first out भी कह सकते हैं इसको, लास्ट इन लास्ट आउट भी कह सकते हैं। तो ये जो फुल फॉर्म है इसको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है बात। तो फ्रंट आ गया, रियर आ गया। तो अब यहां पर एक कंसेप्ट है कि मान लो यहां पर आपने टेन किया, ठीक है बात, और यहां पर आपने कर दिया फिफ्टी, ठीक है। अब क्या हो गया, मान लो ये पांच ही स्लॉट थे आपके क्यू के अंदर, तो अब क्यू क्या हो गई, क्यू तो भर गई, तो इसका मतलब क्यू क्या हो गई, फुल। तो इसके लिए क्या कंडीशन है, इसके लिए हमारे पास कंडीशन है कि जब ये मान लो एरे है ना, एरे में जब आपके पास आ, ऐसे होता, एरे का मतलब आपने सी सी प्लस प्लस में पढ़ा था कि मान लो एन साइज का एरे है तो मैक्सिमम वैल्यू उसमें कितनी जाती थी, n equals to minus one, zero to n minus one तक जाता था। एरे का साइज अगर एन था तो जीरो से लेके एन माइनस वन। तो यहाँ पर क्यू कब फुल हो गई, जब रियर आपका इक्वल्स टू, अगर आपकी क्यू का साइज क्या है, एन है, क्यू का साइज एन है और रियर अगर आपके पास हो जाए एन माइनस वन, तो ये आपको याद रखना है, क्वेश्चंस में आपको दिया जाएगा कि अगर आपकी क्यू का साइज एन है, ठीक है, तो रियर की वैल्यू क्या होगी कि क्यू फुल हो जाए, ठीक है। इसको थोड़ा नीचे करके लिख देते हैं, क्वेश्चन में इस तरह गिवन आ सकता है कि अगर आपकी क्यू का साइज एन है, ठीक है, तो रियर तो उसमें कुछ भी दे सकता है कि रियर की वैल्यू क्या होगी कि क्यू फुल होगी। तो जब रियर आपका ये जीरो है ना, zero one two three four, तो ये साइज फाइव था, तो ये जीरो टू फाइव माइनस वन कहाँ तक है? ज़ीरो टू फोर, ठीक है ना। तो जब रियर का साइज एन माइनस वन हो जाएगा तब आपकी क्यू क्या कहलाएगी? फुल, ठीक है। इस तरह से अगर गिवन होगा क्यू साइज एन और रियर की वैल्यू एन माइनस वन होगी तो वो क्या कहलाएगा? फुल, ठीक है। और अगर आपके पास वो कहता है कि कोई एलिमेंट नहीं है, कोई भी एलिमेंट नहीं है, तो उस केस में क्या कहलाएगी वो? एम्प्टी, ठीक है। तो एम्प्टी के लिए क्या कंडीशन बनेगी? जब आपके पास front equals to rear equals to zero होगा, ठीक है, front equals to rear equals to zero, या फिर ये इसको इसका से भी लिखा जा सकता है फ्रंट इक्वल्स टू ज़ीरो और रियर इक्वल्स टू ज़ीरो, ठीक है। ये दोनों तरह से आ सकता है, front equal to rear equal to zero या फ्रंट इक्वल टू ज़ीरो या रियर इक्वल टू ज़ीरो, तब ये क्यू क्या कहलाएगी? एम्प्टी, ठीक है। ये आपके पास थी लीनियर क्यू, ठीक है, single ended, single ended queue, मतलब कि आपके पास एक एंड से डिलीट हो रहा, एक एंड से डिलीट हो रहा, तो इसको आप लीनियर या सिंगल एंडेड क्यू भी कह सकते हैं। आगे बात समझ में, फ्रंट क्या है, रियर क्या है, फुल की क्या कंडीशन है और एम्प्टी की क्या कंडीशन है, ठीक है। ये तो थी आपके पास सिंगल एंडेड क्यू। इस तरह से आपके पास एक और आ सकती है कंडीशन कि आपके पास एक क्यू है, उसको आपने कह दिया circular queue. Circular queue, circular queue में क्या होता है, अब यहां पर देखो, इसको फ्रंट को एफ मान लेते हैं, रियर को आर मान लेते हैं। तो इस क्यू में क्या हो रहा था, मान लो आपके पास सिचुएशन ऐसी थी कि आपने यहां पर एलिमेंट ये इंसर्ट कर दिए थे, ठीक है। अब क्यू आपकी फुल हो गई, ठीक है, लेकिन आप करना चाहते हैं डिलीट, आपने ये तीन एलिमेंट डिलीट कर दिए, तो फ्रंट कहाँ आ जाएगा आपका, फ्रंट आ जाएगा यहां पर, ठीक है। अब आप देखो एलिमेंट हमेशा कहाँ ऐड होता है, आखिरी में, लेकिन आखिरी में तो जगह ही नहीं है, ठीक है। जगह कहाँ पर बच रही है, स्टार्टिंग में। स्टार्टिंग में तो हमने कहा था हमेशा डिलीट होता है, तो स्टार्टिंग में अगर आ, अगर आप न्यू एलिमेंट ऐड करना चाहते हैं, आखिरी में जगह है नहीं, आखिरी में ही ऐड होता है। स्टार्टिंग में जगह है, स्टार्टिंग में हमेशा डिलीट होता है। तो इस केस में क्या करते हैं, हम इस क्यू को बना देते हैं सर्कुलर क्यू। तो अब सर्कुलर क्यू में क्या होगा कि ये जो रियर है ना, ये आपके पास पॉइंट कर जाएगा इनिशियल वैल्यू को। कहाँ पॉइंट कर जाएगा? इनिशियल वैल्यू को। तो अगर मैं रियर को इस तरह से, अभी तो रियर क्या हो रहा था, rear equals to rear plus one करके हम नेक्स्ट नेक्स्ट पे बढ़ रहे थे कि रियर की वैल्यू अगर ज़ीरो थी, ठीक है, तो रियर को हमने rear equal to rear plus one कर दिया। मीन्स अगर रियर की वैल्यू पहले ज़ीरो थी तो रियर की value zero plus one equals to one होगी। फिर अगर नेक्स्ट इंक्रीमेंट करते तो रियर की वैल्यू वन प्लस वन कितनी होगी, टू। फिर रियर की वैल्यू टू थी, टू प्लस वन कितनी होगी, थ्री, इस कंडीशन के हिसाब से। लेकिन अब हमें रियर को इस हिसाब से इंक्रीमेंट करना होगा कि जब आपका वो आखिरी में पहुंचेगा तो आखिरी में पहुंचने के बाद यहां पर आएगा ना वो आर की वैल्यू जब फोर होगी, तो अगर आप आर की वैल्यू में नेक्स्ट इंक्रीमेंट करेंगे तो वो कितना आएगा, फाइव आएगा। लेकिन फाइव तो जगह है ही नहीं एरे के अंदर आपके, तो उस केस में ये मेथड नहीं चलेगा सर्कुलर के केस में। तो सर्कुलर के केस में हम करते हैं rear equals to rear plus one mod n, ठीक है। हमने क्या किया, रियर इक्वल्स टू रियर, या फिर इसको हम ऐसे कर सकते हैं, इसको देख लेते हैं। मान लो आपने ये किया, रियर की वैल्यू क्या है, फोर है, ठीक है, फोर प्लस वन कितना आ गया, फाइव, और क्यू का आपका साइज कितना था, फाइव, ठीक है ना। तो ये आ गया मोड फाइव, कितना आ गया, फाइव मोड फाइव। मोड हमें क्या देता है हमेशा, रिमाइंडर। तो फाइव मोड फाइव, फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर कितना बचेगा, जीरो। तो अब देखो ये क्या हुआ कि जब आपकी वैल्यू ये आर की वैल्यू फोर होगी और आप नेक्स्ट इंक्रीमेंट कर रहे हो तो यहां पर रियर की वैल्यू अब क्या आ गई, जीरो। मीन्स अब वो आखिरी से कहां चला जाएगा, फ्रंट में, ठीक है। तो ये कंडीशन बनेगी अब कि इस r equals to r plus one mod n अगर आप करते हो तो अब आपके पास इंक्रीमेंट मिल जाएगा। अगर आप यहां जाना चाहते थे वन के ऊपर तो r की वैल्यू r प्लस वन मतलब ज़ीरो प्लस वन मोड अगर आप फाइव करते हो तो ये क्या आएगा, वन मोड फाइव, रिमाइंडर कितना आएगा, वन ही आएगा ना। तो आप वन पे चले गए। इसी तरह अगर आप टू पे जाना चाहते थे तो ये कितना बन जाएगा आपके पास, आर की वैल्यू अब कितनी थी, वन थी ना, वन प्लस वन कितना आ गया, two, two mod five, remainder अभी क्या आएगा, टू, क्योंकि ये छोटा है ये बड़ा है तो रिमाइंडर हमेशा एग्जैक्ट वही आ जाएगा। तो ये केस होता है कि अगर आप कोई या आपके पास बड़ा है या आपके पास छोटा है और आप रिमाइंडर निकालना चाहते हो, तो अगर ये छोटा है ना जिसको आप डिवाइड कर रहे हो तो एज इट इज आ जाता है रिमाइंडर में। तो यही कंसेप्ट है कि अब आप लिखोगे r equals to r plus one mod five, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जब वो आखिरी में आएगा ना, उसके बाद नेक्स्ट अगर कोई ऐड करना है तो वो अपने आप ही इनिशियल स्टार्टिंग में चला जाएगा इस कंडीशन की हेल्प से, ठीक है बात। तो अब यहाँ पर सर्कुलर क्यू के केस में अगर आप देखना चाहते हो कि आपकी क्यू फुल है या नहीं, मान लो यहाँ पर भी एलिमेंट हैं आपके, ठीक है, ये क्या है फ्रंट, ठीक है, और रियर अब आपका क्या है, rear equals to rear plus one mod n, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कंडीशन बनेगी, यहाँ पर बनेगी जब आपके पास फ्रंट इक्वल इक्वल्स टू हो जाएगा रियर के, ठीक है ना। पहली चीज आएगी कि rear equals to rear plus one mod n और फ्रंट इक्वल्स टू रियर, तब आपकी क्यू कहलाएगी फुल, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ से आप बैक जा रहे हो, ठीक है। लीनियर के केस में क्या था, सिंपल वो जब rear equals to rear minus one था और साइज एन था, लेकिन जब आपको क्या सर्कुलर क्यू आएगी ना, तो उस केस में rear equals to rear plus one mod n और फ्रंट इक्वल्स टू रियर, क्योंकि जब यहाँ पर ये फोर हो जाएगा ना, फोर के बाद ये दोबारा कहाँ जाएगा, फ्रंट भी, यहाँ फ्रंट तो क्या है जीरो ही है और रियर भी क्या हो जाएगा जीरो। जब ये दोनों जीरो हो गए मतलब इक्वल हो गए, और ये भी साथ में ये भी कंडीशन लगेगी rear equal to rear plus one mod n और फ्रंट इक्वल्स टू रियर, तब ये कहलाएगा सिंपल फुल। और एम्प्टी किस केस में कहलाएगा, एम्प्टी की कंडीशन पहले वाली ही है कि जब front equal equals to rear होगा और इक्वल्स टू जीरो होगा, ठीक है। ये पहले वाली ही कंडीशन है आपके पास सर्कुलर क्यू के बारे में, ठीक है। ये आ गई, आ गई आपके पास सर्कुलर क्यू। इसके बाद आपके पास दो क्यूज और होती हैं। एक क्यू है आपके पास डबल एंडेड क्यू, ठीक है, ये आपको याद रखना है। आपके पास पाइथन के अंदर एक क्लास है जिसका नाम है D E Q U E, D E Q U E, ये आपके पास क्लास का नाम है जिसकी हेल्प से आप डबल एंडेड क्यू यूज कर सकते हो। अब डबल एंडेड का क्या मतलब है, अब यहां पर पहले तो क्या हो रहा था कि फ्रंट में हमेशा डिलीट होता था और एंड में हमेशा ऐड होता था, लेकिन डबल एंडेड में क्या होगा, यहां से आप ऐड भी कर सकते हो और यहीं से आप डिलीट भी कर सकते हो। फ्रंट में भी आ, फ्रंट में से आप ऐड भी कर सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो, और रियर में भी आप ऐड भी कर सकते हो और डिलीट भी कर सकते हो। ठीक है, डबल एंडेड क्यू का मतलब है फ्रंट में ऐड भी कर सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो, एंड में सो रियर में भी ऐड और डिलीट दोनों कर सकते हो। ये आपके पास है डबल एंडेड क्यू। और पाइथन में इस क्लास का नाम है डी ई क्यू यू ई। ठीक है, ये आपको याद रखना है, यह है डबल एंडेड क्यू। और इसके बाद एक आखिरी आपके पास क्यू है जिसका नाम है प्रायोरिटी क्यू। ठीक है, क्या है? प्रायोरिटी क्यू। प्रायोरिटी क्यू का मतलब होता है कि क्यू के अंदर वो एलिमेंट आएंगे जिनकी प्रायोरिटी हाई होगी। जैसे अगर आप देखते हो, आप सड़क पे जा रहे हैं तो जो मंत्री होते हैं या कोई वीआईपी लोग होते हैं उनको पहले जाने दिया जाता है स्टार्टिंग में। तो इसी तरह से पहले वो बंदे आके लगेंगे जिनकी प्रायोरिटी हाई होगी। जैसे आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम में होता है इंटरप्ट्स होते हैं, मतलब अगर इंटरप्ट का मतलब होता है कि पावर फेलियर होने लग रही है, पावर फेलियर होने लग रही है तो सबसे कंप्यूटर के अंदर एक इंटरप्ट आएगा कि आपके पास जो आप काम कर रहे हो जल्दी से जल्दी सेव कर लो, वरना पावर फेलियर हो रहा है, उसकी वजह से आपका काम खत्म हो जाएगा। ठीक है ना बात, तो वो इंटरप्ट होता है। तो प्रायोरिटी क्यू बेसिकली उन कामों के लिए यूज होती है जहां जिनकी प्रायोरिटी हाई होती है, तो उस केस में आप यूज करते हो प्रायोरिटी क्यू का। ठीक है, तो आपने सिंगल एंडेड क्यू पढ़ा है, डबल एंडेड, सर्कुलर क्यू और प्रायोरिटी क्यू। ठीक है, इस तरह से ये चार क्यूज थी आपके बारे में। और अगर हम इसकी इंप्लीमेंटेशन पाइथन क्यू की एक simple single single ended queue की इंप्लीमेंटेशन की बात करें तो यहाँ पर हम लिस्ट की हेल्प से ही करेंगे। ये आपने एक एम्प्टी लिस्ट बना ली, एक वेरिएबल का नाम है सी जिसको आपने वैल्यू दे दी y, फिर हमने लगाया है वाइल लूप। वाइल लूप में आपने सिंपल कंडीशन यूज की है c equals to y, मतलब जब तक c की वैल्यू y रहेगी तब तक वाइल लूप चलता रहेगा। दो स्टेटमेंट आपने प्रिंट करा दी, पहले में लिखा one for insert, two for delete. Insert करने के लिए आप वन दबाएं, टू डिलीट करने के लिए आप टू दबाएं। फिर यहाँ पर जो भी वैल्यू आप कीबोर्ड से दबाओगे चॉइस के अंदर उसको रीड कर लिया जाएगा। किसकी हेल्प से? इनपुट फंक्शन की हेल्प से उसको रीड किया जाएगा, फिर इंट से उसको इंटीजर में कन्वर्ट किया जाएगा, फिर दिया जाएगा चॉइस वेरिएबल को। ठीक है, फिर यहाँ पर चेक हो रहा है if choice equals to one, जो आपने एंटर की थी वैल्यू यहाँ पर वो चॉइस के पास गई थी, अगर वो वन है तो यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, फिर यहाँ पर कहा जाएगा एंटर नंबर, उस नंबर को इंटीजर में कन्वर्ट किया, ए डॉट अपेंड, लिस्ट के अपेंड मेथड की हेल्प से वो बी में गया, ये बी में रीड हुआ था ना, फिर इस बी एलिमेंट को ए के अंदर अपेंड मेथड की हेल्प से ऐड कर दिया गया, ठीक है। अगर ये चॉइस वन नहीं होगा तो एल्स में जाएगा, एल्स में फिर इफ कंडीशन है, अगर वो चॉइस टू होगी, ठीक है, फिर चेक किया जाएगा क्या टू किस लिए होता है, टू होता है डिलीट के लिए, वन तो आपका इंसर्ट था ना, अपेंड की हेल्प से आपने इंसर्ट कर दिया था। अगर वो चॉइस आपने वन नहीं दबाई है, टू एंटर किया है आपने सिंपल, ठीक है, तो टू दबाने की वजह से ये कंडीशन फेल हो जाएगी, फिर एल्स में जाएगा, फिर चेक होगा चॉइस की वैल्यू टू, अगर टू आपने दबाया होगा फिर चेक किया जाएगा क्या ए आपके पास एम्प्टी तो नहीं है, अगर एम्प्टी है तो इसका मतलब क्यू एम्प्टी, आप डिलीट ही नहीं कर सकते, ठीक है। अगर वो एम्प्टी नहीं है मतलब उसके अंदर एलिमेंट है, फिर आ जाएगा यहां पर एल्स में क्या कहेगा, प्रिंट डिलीट, एलिमेंट को डिलीट करने से पहले हमने उस एलिमेंट को प्रिंट करा दिया इंडेक्स की हेल्प से। ये लिस्ट का इंडेक्स है क्योंकि ये है ए ऑफ जीरो, क्योंकि क्या होता है जो एलिमेंट डिलीट करना है ना वो हमेशा स्टार्टिंग में होता है, तो हमेशा ये स्टार्टिंग एलिमेंट को प्रिंट करेगा ए ऑफ जीरो, ठीक है। फिर ए डॉट पॉप की हेल्प से उस स्टार्टिंग एलिमेंट को डिलीट कर दिया जाएगा, ठीक है। ए पॉप जीरो का मतलब क्या है, आपके पास लिस्ट में जो स्टार्टिंग एलिमेंट है उसको डिलीट कर दिया गया, ठीक है। अगर ये भी नहीं है तो एल्स में चला जाएगा, वन भी नहीं दबाया, टू भी नहीं दबाया, तो यहां से वो डायरेक्ट कहाँ आ जाएगा, मान लो ये था वन, ठीक है, आपने वन दब, नहीं दबाया, ये फेल कर गई। फिर वो कहता है आपने टू भी नहीं दबाया, ये भी फेल कर गया, तो यहाँ से अगर यहाँ भी फेल कर जाएगा ना, यहाँ से वो डायरेक्ट यहाँ आ जाएगा, फिर ये सब इतना नहीं चलेगा, यहीं से वो डायरेक्ट यहाँ आ जाएगा, प्रिंट करेगा रॉन्ग चॉइस। फिर एक और मैसेज आया, do you want to continue, अगर आप कंटिन्यू करना चाहते हैं वाई को दबाएंगे, फिर ये कंडीशन चेक होगी, ये ट्रू हो जाएगा, फिर ये चल पड़ेगा। अगर यहाँ आप वाई की जगह एन या नो कुछ भी दबाते हैं तो यहाँ पर ये कंडीशन फेल कर जाएगी, सी वाई के इक्वल नहीं होगा तो वो बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी पाइथन के अंदर इंप्लीमेंटेशन थी क्यू की, ठीक है। तो जो ये आपको जो पॉइंट्स बताए गए हैं बोलकर, इनको आप नोट डाउन कर लें क्योंकि ये इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एप्लीकेशन की बात आती है इसमें, क्यू की एप्लीकेशन कहाँ कहाँ पर हो सकती है। तो जैसे आप देखते हो प्रिंटर, प्रिंटर में आप प्रिंट की कमांड देते हो तो क्या होता है, ऐसे तो नहीं है सारे के सारे प्रिंट आउट एक साथ निकल जाते हैं, एक के बाद एक प्रिंट आउट निकलता है। तो वो क्या होता है, प्रिंटर के अंदर जो बफर है, ठीक है ना, उसकी जो मेमोरी है, बफर है, उसके अंदर वो एक के पीछे एक लगते चले जाते हैं। तो वहां पर भी क्यू मेंटेन की गई है उन प्रिंट कमांड्स के लिए, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम में आप यूज करते हो प्रोसेस मैनेजमेंट के लिए, ठीक है, प्रोसेस मैनेजमेंट के लिए आप ऑपरेटिंग सिस्टम में इसका यूज करते हो, ठीक है बात। इस तरह से ये इसकी कुछ एप्लीकेशंस हैं क्यू की, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, पसंद आई है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।